Welcome back to Indian Soldier 1 गाईज मेरा नाम है वासर वो ले के आए हूँ आपके लिए PC and Console Setup Wars का एपिसोड No.2 इस एपिसोड में हम mainly focus करने वाले हैं on consoles लेकिन जो next episode होगा उसमें हम feature करेंगे PCs को तो अगर अब अपने laptop या PC के जो भी setup picks हैं मुझे भीना चाहते हैं तो प्लीज नीचर description में instructions दी हुई है, email address दिया हुआ है और how to participate की एक video है चूटी जी उसको प्लीज देख लेना क्योंकि अगर आप वो चार steps जो वीडियो में मैंने बताए हैं उनको follow नहीं करेंगे तो मैं आपका console या फिर PC setup फीचर नहीं कर पाँगा तो please take care of that और आगे बढ़ते हैं इस setup war के episode number 2 में तो सबसे मेला setup है हमारे सामने अभी नफसोनी का यह 14-year के student है भुपाल मद्यपरदेश से इनके पास एक PlayStation 4 Slim है जिसको इन्होंने अपने wall-mounted TV से connect करा हुआ है और PS4 Slim को रखा हुआ है इस table के नीचे जैसा कि आप देख सकते हैं cable management को थोड़ा सा अभी नब आप clean out कर सकते हैं, tidy look दे सकते हैं, cable को wrap करके या फिर cable को tie up करके और इनके पास जो games है वो है Grand Turismo Sport, God of War, Horizon Zero Dawn, Uncharted 4, Thieves इस setup में एक छोटा सा concern है मेरा, वो है इस fish tank को लेकर आपने अगर इसमें पानी रखा हुआ है, fishes रखी हुई है तो please थोड़ा ध्यान से क्योंकि जब आप पानी चेंज कर रहे होगे तो हो सकता है आपका PlayStation 4 डामेज हो जाए अगर पानी नीचे के जाएगा तो, तो या तो अपनी PS4 Slim को टेबल गया राइट इंसाइड पे मूव कर दीचे ऊपर टेबल टॉप पे या फिर अपने फिश टैंक को थोड़ा सा सरकार के राइट इंसाइड पे कर दीजिए ताकि आपकी PS4 Slim खराब ना हो, that was only my suggestion, बाकि you know better, चलते है अपने setup नमबर 2 की तरफ, यह है फ PC भी है जितके specs इन्होंने यहां पे mention करे हुए है, इनके पास PC में i3 7th generation processor है, Zotec का 1050 Ti GPU है, 8 GB की RAM है, 500 GB SSD है, Kingston की और साथ में इनके पास 3 TB की storage है in total, तो इन्होंने एकसेसरी में बता रखा है कि इनके बास काफी सारे controller हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं, दो Red Gear Game Pads हैं, Xbox One controllers ह हैं, और इनके पास जो keyboard mouse है, वो है Red Gear Keyboard Mouse, इनके पास जो games हैं, वो भी काफी अची collection है, जैसा कि आप देख सकते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं, और यह अवेलेबल है, गुजरात में only 435 की रुपी, साथ में 1 year की replacement warranty है, Overall इनका setup decent है, बस मैं एक suggestion देना चाहता हूँ, वो है आपकी PS4 Pro से related, आपने PS4 Pro को काफी पीछे अपनी wall के साथ एक तम लगाया हुआ है, TV के नीचे रखा हुआ है, उसको थोड़ा सा आगे कर लीजे ताकि airflow अच्छा बना रहे, जिससे कि आपकी fan noise ज्यादा ना आए, क्यो सफ आगे की तरफ move कर लेंगे, तो heat कम create होगी, और fan भी धिरेगाम करेगा, और noise भी reduce होगी, और अपने controllers के ओपर से भी थोड़ी सी dust को हटा लीजे, overall आपका setup काफी decent है, अगला setup है अमीर हमजा का location है इनकी Delhi, और ये 15 years के student है, इनके पास एक Xbox One X console है, और आप देख सकते है यहाँ पर इनके setup जो बना रखा है, वो एक tabletop के ओपर इनके अपनी gadgets को रखा हुआ है, और एक काफी बड़े room में इनके setup बना रखा है, और सबसे चीब बाद और सबसे coolest thing जो इनके setup में है वो है projector, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे, तो इनके बारे में आगे बात करे इनके पास सारी digitally purchase करी हुई, तो which is awesome, और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ के इनोंने accessories में mention करी है कुछ चीजे, thumbsticks, four xbox controllers, red gear pro gaming headset, gear VR, on cue home theater, benQ projector, और जो इनके बास TV है, वो है woo 65 inch 4K HDR 60Hz का TV, which is awesome, अब आगे बढ़ते हैं final setup की तरफ, जो है हमारा setup of the day, और यह भेजा है प् एज है 26, salaried है, bangalore में रहते हैं, और इनके पास जो console है, वो है PS4 Slim 500GB, और जो की इनोंने mention करा हुआ है कि not enough, मतलब की जो storage है वो काफी नहीं है, accessories में इनोंने mention करा हुआ है, इनके पास 2 WD की 1TB की hard drives है, एक इनके PS4 के लिए, दूसरी है इनके laptop के लिए, और इनके पास JBL के Go Bluetooth Speakers है, मोनिटर में इनोंने mention करा हुआ है, BenQ का Zoe RL Series 24 इंच, Full HD 60 Hz मोनिटर, और इनोंने गेम्स जो है, वो बता रखी है, Horizon Zero Dawn, Uncharted 4, Far Cry New Dawn, Batman Arkham Knight, Battlefield 5, GTA 5, Red Dead Redemption 2, Spider-Man, Unravel, Unravel 2, Payback, NFS, God of War, और साथने Sekiro, तो इनमें से mostly games इनकी है, Digital Purchases, ये से setup of the day इसलिए है, क्योंकि इनोंने एक छोटे से टेबल के ओपर काफी decently अपने setup को create करा हुआ है, और काफी neat and clean रखा हुआ है टेबल को, I wish मेरा भी ऐसा चोटा सा एक setup हो था, जिसके ओबर भाटके मैं सारा काम कर ले था, तो इनोंने काफी अच्छे से manage करा हुआ हुआ है इसको थोड़ी बहुत cable जो है वो दिख रही है, लेकिन वो ये manage कर सकते हैं easily, तो पीछे BenQ जो monitor है आपका उसके पीछे थोड़ी बहुत cables को अगर आप टाइप कर दे, तो और ज्यादा tidy लगेगा आपका setup, तो that is it guys, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like कर देना, comment कर द कर दोड़ी है, झाल कर दोड़ी है